और अब खबर में रट सी है जहाँ पर BSP के पूरू मंतरी याकुब कुरेशी पर कानूरी शुकंजा कस किया है याकुब कुरेशी समेच साथ लोगों पर खरकोंदा थाने में गैंगिस्ट्र एक्ट का मुकत्मा तर्च किया गया है आपको बता दी कि याकुब कुरेशी पर 25,000 रुपय का इनाभी गोशित है जो अपने बेटों के साथ पराड़ चल रहा है दरसल पुलिस ने याकुब कुरेशी की मीट फैक्टरी पर छापा मारा था जिसमें सड़ा हुआ मांस परा मत भुआ था जिसके अधार पर पुलिस और खात विफाग्ट मीट फैक्टरी को सीज कर दिया था इसके साथ याकुब कुरेशी के घर को भी पुलिस ने कुर्क कर दिया है जो गुणवत्ता से जो मानक है उसके निम जो मीट रैक्टरी के जो मांस के उखपाद हैं उनका प्रोसेसिंग वहां पर की जा रही है जो फरार चल रही है उनके ओपर भगोडा घोशित होनी ड्था 22CV के अंटराट गण साथे साथ उसमें 23CV के अंटराट जिसमें उसमें कूर CRA की गई है और उसमें कूरकी के दरान के बाद से मफूरी में चार्षट नयाले में दणी की गई है और उसी मुकदमे में इसमें गैंक्ष्राट की ताहट कारवे की गई है और बड़ी ख़बर मिल रही है उन्नाव में युवती की हत्या का मामला पोस्ट मौटम रिपोर्ट से आहम खुलासा हुआ है युवती की प्राइबिट पार्ट में निकली चोट सुट्र के ह हवाले से जानकारी मिल रही है जादा कून बहने से युवती की मौत पुई है बुद्वार को मिला था युवती का शब परिजनों ने जताई थी रेव के बाद हत्या की आशंका ओफीशिली अगर बात करें तो पोस्ट मौटम रिपोर्ट का अंतजार किया जा रहा था ले पुरा हो चुका है परिजनों को पुलिस मनाने में जुटी हुई है जाम जो लगाया था परिजनों ने फिलाल जाम को खुलवा लिया गया है लेकिन अभी परिजन पोस्ट मौटम हाउस में मौजूद है और आला दिकारी मौके पर लगातार उन्हें फम्जाने की कोशिश की जा रही है अनुज परिजनों का क्या कुछ कहना है आपकी कोई बात हो पाई है क्या जी परिजनों में जो प्रिजनों में जो मित्का की मा हैं उनका साथ तोर पर आरूप है कि बेटी की रेप के बाद हत्या की गई है और जो उसके आरूपी है उन ददिन्दों को पकला जाए ये परिजन मांग कर रहे हैं और उनकी मांग है कि जो दोशी है उनके खिलाफ सक्थ सक्थ कारवाई की जाए जिसको लेकर परिजनों ने जाम लगाए है था बहुत शुक्रिया नुज इस पूरी जानकारी के लिए पे दस करोड़ बहतर लाग 39 हजार रुपए का अन्यमित भुक्तान किया गया है और इसी तरह से साल 2019 2020 में आठ करोड चार लाइक रुपए का अन्यमित भुक्तान किया गया है जबकि साल 2018 2019 में एक करोड़ चौधा 55,56,000 रुपए और साल 2017-2018 में 58,80,000 रुपए का अन्यमित भुक्तान किया गया है अब सरों ने बिना काम करा ही करोणों का भुक्तान किया था और्डिट टीम ने इसकी चांच की तो सारी सच्चाई खुल कर सामने आ गई